नमस्कार दोस्तों, मैं Sujeet Kumar Singh advance Excel training centre से आपका स्वागत करता हूं मेरे इस YouTube video tutorial में, जहां आप सीखते हैं advance Excel and V B A macro. तो ये हमारी चल रही है Tableau की सीरीज। तो लास्ट हमने दो वीडियोज में आपके साथ डिस्कस किए थे कि किस तरह से हम Tableau को इंस्टॉल करते हैं, Tableau क्या है, क्या बेनिफिट है, हमने इसके बारे में डिस्कस किया। अब हमने Tableau का हमने यहाँ पे हमने देखिए हमारे सामने Tableau खुला हुआ है। अब इसमें हम data कैसे लोड करेंगे, तो data लोड करने के क्या तरीका है ये चलिए इसके साथ हम आपके साथ डिस्कस करते हैं। तो यहाँ पे कनेक्ट है, जैसे आप फर्स्ट टाइम ओपन करते हैं तो आपके साथ कनेक्ट का विंडो आता है। इस कनेक्ट विंडो में Microsoft Excel, text file, JSON file, M S Access, P D F और बाकी फाइल आप यहाँ देख रहे हैं। उसके अलावा यहाँ पे सर्वर्स हैं कि Tableau servers, Micro S Q L server, MySQL, Oracle, Amazon Redshift या मोर में बाकी साइट्स है। तो इसमें किस किस डेटाबेस को किया जा सकता है, जैसे कि Excel, आप Excel पे क्लिक करेंगे और अपनी Excel फाइल को सेलेक्ट करेंगे तो Excel को आप इंपोर्ट कर सकते हैं data. अगर आपने टेक्स्ट फाइल पे क्लिक किया, आपने टेक्स्ट फाइल को सिलेक्ट किया तो आपका टेक्स्ट फाइल हो जाएगा। और उसी तरह से आप Access M S Access file को भी आप यहाँ से कर सकते हैं। एम एस एक्सेस फाइल, जैसे एम एस एक्सेस फाइल में गए और एम एस एक्सेस फाइल को सिलेक्ट किया आपने, और उसके अलावा फिर इसमें डेटाबेस की पासवर्ड किया, पासवर्ड डाला आपने, अगर डेटाबेस में कोई पासवर्ड है तो। और इसके अलावा कुछ और भी है, वर्क स्पेस ग्रुप वगैरह, तो आप इसमें इसका इस्तेमाल कर सकते हो, लेकिन पासवर्ड होगा तो डालेगा, ऐसी जरूरत नहीं है। ऐसे आपके पास अगर कोई पी डी एफ फाइल है तो आप पी डी एफ फाइल को भी कर सकते हो यहाँ से। सिंगल पेज, रेंज या स्टार्ट पेज, एंड पेज आप देंगे, वो आपका पी डी एफ इंपोर्ट हो जाएगा। इसके अलावा और भी फाइल है। इसके अलावा आप यहाँ मोर पे जाएंगे तो कोई और फाइल जिसको आप सेलेक्ट करेंगे और सारे फाइल अभी देखिए जितने भी आपको दिख रहा है अदर फाइल में, ये सारे फाइल आपके सपोर्ट करते हैं। आपका फाइल का टाइप देख लीजिए, अगर इसमें जो आपका टाइप मैच करता है तो वो फाइल आपका इंपोर्ट किया जा सकता है। ये तो रही फाइलों की बात। फाइल के बाद भला आती है सर्वर की। तो एक तो Tableau खुद आपको सर्वर प्रोवाइड करता है, तो अपने Tableau का सर्वर का पूरा पाथ यहाँ दे सकते हैं Tableau ऑनलाइन पे जाके। उसके अलावा अगर आपने माइक्रोसॉफ्ट एसक्यूएल सर्वर इस्तेमाल किए हैं तो यहाँ पे आप सर्वर नेम, जैसे कि मेरा सर्वर है I P T slash I P T, database डालना चाहते हो तो कर सकते हैं, एस data है। और Windows system में है क्योंकि मेरा लोकल होस्ट है, हमने यहाँ पे साइन इन किया तो आप देखेंगे मेरा साइन इन हो जाएगा।
हो गया, मेरे पास टेबल वन है, टेबल वन आ गया। अब मान लीजिए आपने ऑलरेडी एक सर्वर ले रखा है तो यहाँ पे भी आप कनेक्शन में भी ऐड पे क्लिक कर सकते हैं, यहाँ से आप ऐड कर सकते हैं। एसक्यूएल सर्वर, my SQL, अब एसक्यूएल सर्वर जो है तो है ही, माई एसक्यूएल क्या होता है, एक ओरेकल का पार्ट है माई एसक्यूएल, जैसे ओरेकल यूज करते हैं या ओरेकल आप इस्तेमाल करते हैं या माइक्रोसॉफ्ट एसक्यूएल सर्वर है यूज कर सकते हैं। उसके अलावा यहाँ पे हंड्रेड टाइप ऑफ ये है सर्विस है, जैसे कि यहाँ पे आप देखेंगे गूगल बिग क्यूरी है आपके पास, गूगल क्लाउड एसक्यूएल है, गूगल गूगल सीट्स है, गूगल सीट को भी किया जा सकता है, यहाँ पे हडूप है और गूगल एनालिटिक्स भी है। देखिए गूगल एनालिटिक्स यहाँ पे डिसेबल है, लेकिन गूगल एनालिटिक्स भी आप कर सकते हैं। गूगल एनालिटिक्स में क्या होता है, जैसे कि आप लोग आपके पास अगर जो यूट्यूब वगैरह का जो पार्ट है उसका लिंक कर सकते हैं, यहाँ पे इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। तो ये सारे डेटाबेस को आप बारी बारी से ऐड कर सकते हो, लेकिन मेरे इस कोर्स के अंदर में हम ज़्यादातर फोकस करेंगे Excel पे और एक्सेस पे। जी हाँ, ज़्यादा फोकस ये होगा क्योंकि इंडस्ट्री के अंदर में हम इसी का ज़्यादातर यूज करते हैं, तो हमारा यूज यही होगा। तो डेटाबेस को कैसे कनेक्ट करना है ये तो आपने इस वीडियो में सीखा। अगली वीडियो में हम बताएंगे कि डेटाबेस कनेक्ट करने के बाद किस तरह से उसका हम इस्तेमाल करते हैं, कुछ सैंपल रिपोर्ट्स और डैशबोर्ड बना के देखेंगे। तो इसी के साथ आप मेरे साथ बने रहिए हमारे इस यूट्यूब चैनल पे, और साथ में अगर आपके पास डी वी डी परचेज करना चाहते हैं हमारी Excel, वीवी एक्सेस बाकी सबकी, या फिर मेरे साथ लाइव क्लासेस लेना चाहते हैं तो आप ले सकते हैं। मेरी website W dot I P T India dot com log in कीजिए, वहाँ पे पूरी डिटेल्स आपको मिल जाएगी। कोई भी डाउट हो, क्वेश्चन हो Excel से, Excel से, Tableau से, एसक्यूएल से, तो मुझे आप कॉल कर सकते हैं। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक जरूर कीजिएगा, अपने फ्रेंड्स को शेयर जरूर कीजिएगा। Thanks for watching this video, have a nice day.